दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाँ आप पूछेंगे जी मैंथी का उप्योग करने का तरीका तरीका बहुत सरल बताया बागवट जी ने कि रात को एक गिलास गुनगुने पानी में या गरम पानी में एक चम्मच मैथी दाना डाल दे रात भर उसको रखें सुबह उठकर मैथी दाने को चबा चबा के खाएं चबा चबा के खाने का महत तो बहुत है कई लोग मैथी की फंकी लेते हैं पिसा हुआ मैथी होता है ना उसकी फंकी लेते हैं लेकिन फंकी का महत तो इतना नहीं है जितना चबा कर खाए हुए मैथी का है क्यों? कारण उसका ये है कि जैसे ही मैथी आप चबाते हैं लार बनना बहुत तेजी से शुरू होते है क्योंकि मैथी का जो स्वाद है न वो कटुक है कशाय स्वाद है उसका तो उस स्वाद की कोई भी चीज़ आप चवाएंगे बहुत तेजी से लार बनेगी और वो लार मैंने आपको पहले ही बता दिया है आपके जीवन के लिए बहुती महतुपुन और उप्योगी है इसलिए मैथी दाने को चवा कर खाने का असर बहुत गहरा और बहुत अच्छा होता है तो आप मैथी दाना नियमित रूप से अपने घर में रखें गरसोई में रखें उसका उप्योग करें इस मैथी दाने के लिए एक बात वैसे मैंने महसूस की है हमारे जादातर घरों में अचार जितने भी बनते हैं सब में मैथी होती है जादातर तो आप बागवट्ट जी की बात अगर मानते हैं और सुनते हैं तो जो भी अचार में मैथी है वो अचार नहीं है और शदी है दवा है माने आप कभी भी अपने जीवन में ऐसे अचार खाने से परहेज ना करें जिसमें मैथी है, मैथी है तो जरूर खाए, वो चाहे आम का अचार हो, चाहे कोई भी दूसरा नीवू का हो, या जो भी अचार आप डालते हैं, अगर मैथी है, तो जरूर उस अचार को आप खा सकते हैं. दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिल लाइक, कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें.